हेलो दोस्तों, ज्ञान दर्शन वन औषध यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक बवासीर नाशक औषधीय नुस्खा बताने जा रहे हैं। आप बवासीर से परेशान हैं तो आप औषधि नुस्खे का प्रयोग करें। मित्रों, बवासीर में फ़ायदेमंद है सेब का सिरका। सेब का सिरका बवासीर में फ़ायदेमंद है। बवासीर के उपचार के लिए आप सेब का सिरका पीकर लाभ ले सकते हैं मित्रों, बहुत ही फ़ायदेमंद है सेब का सिरका। बवासीर में आप सेब के सिरके का प्रयोग करें, दो चम्मच सुबह, दो चम्मच शाम। और आपको बवासीर में जैतून का तेल फ़ायदेमंद है। जैतून तेल को आप बवासीर के मस्सों पर लगाकर लाभ ले सकते हैं मित्रों। शौच के बाद सुबह जैतून के तेल को मस्सों पर लगाएं और शाम को सोने के पहले आप जैतून तेल की फुरेरी मस्सों पर लगाएं, बहुत ही लाभदायक है मित्रों। आप बादाम का तेल भी प्रयोग ले सकते हैं। बादाम के तेल की भी फुरेरी मस्सों पर लगाकर लाभ ले सकते हैं मित्रों। बवासीर के लिए बादाम का तेल तो रामबाण ही है। बादाम के तेल से आप बवासीर के मस्सों को सुखाकर बवासीर के घाव को ठीक कर सकते हैं मित्रों। बवासीर में लाभदायक है बादाम का तेल मित्रों, बहुत ही फ़ायदेमंद बादाम का तेल, जिसके बारे में हमने आज आपको जानकारी दी है मित्रों। और एक चीज़ आपको बताने जा रहे हैं, नारियल के जटा को लाएं और उसको जलाकर भस्म बना लें। उस भस्म को आप उपयोग करके बवासीर से लाभ ले सकते हैं। जटा को ताज़े मट्ठे में मिलाकर सुबह खाली पेट नियमित रूप से सेवन करें, लाभ मिलेगा मित्रों। बहुत ही फायदेमंद नारियल का जटा, जिसकी भस्म आप मट्ठे का साथ साथ प्रयोग कर सकते हैं मित्रों। अंजीर खाने से बवासीर में लाभ मिलता है। तीन अंजीर भिगोकर सुबह खाली पेट सेवन करें, इस पानी को भी पी जाएं, बहुत ही फायदेमंद है मित्रों। ताज़े अंगूर भी खा, अंजीर खा सकते हैं। ताज़े अंगूर भी बवासीर में लाभप्रद हैं। दो अंजीर सुबह, दो अंजीर शाम को खाएं, लाभ मिलेगा। बवासीर में फ़ायदेमंद है अंजीर। अंजीर बहुत ही लाभदायक, बहुत ही नेचुरल, बहुत ही फ़ायदेमंद दवा है मित्रों। इसको आप लेकर प्रयोग कर सकते हैं मित्रों। और आप जीरे का भी प्रयोग कर सकते हैं मित्रों। बवासीर में जीरा का घरेलू उपयोग करें। जीरे के दानों को पानी के साथ पीसकर लेप बना लें और मस्सों वाली जगह पर लगाने से आराम मिलता है। साथ ही तीन ग्राम की मात्रा मट्ठे के साथ सेवन करें। बहुत ही लाभदायक, बहुत ही फायदेमंद जीरा मित्रों। आप नींबू का भी प्रयोग कर सकते हैं बवासीर में। बवासीर में नींबू है लाभकारी। नींबू का रस अदरक और शहद मिलाकर सेवन करें, लाभ मिलेगा मित्रों। मट्ठा और अजवाइन का सेवन भी बहुत ही फायदेमंद, बहुत ही लाभदायक है। मट्ठा और अजवाइन बहुत ही लाभदायक है। मट्ठा और अजवाइन को आप सेवन कर सकते हैं। मट्ठा एक चौथाई अजवाइन पाउडर और एक चम्मच काला नमक मिलाकर रोज़ाना दोपहर में खाने के बाद सेवन करें, लाभ होगा। पाइल्स में आप बहुत ही फ़ायदेमंद है यह मट्ठा और अजवाइन। पाइल्स में पपीते का भी सेवन कर सकते हैं मित्रों। मित्रों, पपीते का सेवन कर सकते हैं, यह बहुत फ़ायदेमंद है। इससे कब्ज नहीं होती है और मल त्याग आसानी से हो जाता है। दर्द जलन में भी लाभदायक है पपीता। मित्रों, पका केला भी बवासीर में फ़ायदेमंद है। पके केले को आप खाकर लाभ ले सकते हैं, इससे कब्ज नहीं होती है और बहुत ही फ़ायदेमंद है। मित्रों, पका केला खाने से बहुत ही लाभ है, बहुत ही फ़ायदेमंद है, इसको खा सकते हैं और लाभकारी माना गया है। बवासीर में पका केला बहुत ही लाभदायक है मित्रों। और आप बवासीर होने पर आप जो है गरम टब का प्रयोग कर सकते हैं, तत्काल आराम मिलेगा। गरम टब में आप गुदा द्वार को गरम टब में रखकर और जो है इसको सेक करें, फ़ायदेमंद है। भोजन में नियमित रूप से फाइबर आहार का सेवन करें, रेशेदार फल सब्जी खाएं, नियमित रूप से व्यायाम करें, प्राणायाम करें और अधिक देर तक एक ही जगह पर ना बैठें। बवासीर में परहेज करें, तला भुना मिर्च मसाला युक्त भोजन का सेवन ना करें, बिल्कुल ना करें। ज्ञान दर्शन वन औषध यूट्यूब चैनल में आपको बवासीर के फायदे के बारे में जानकारी दी गई है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो में आपको फिर मिलेंगे मित्रों। तब तक के लिए आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन पुश करें ताकि हमारे द्वारा दी जा रही औषधि जानकारी आपको सुचारू रूप से मिले। तो मित्रों, आज हमने आपको आपको बवासीर के फ़ायदे के बारे में जानकारी दी। अगर ज़रा भी हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी है तो एक लाइक बनती है, आप लाइक अवश्य करें। आपके लाइक करने से हमारा मनोबल बढ़ेगा और हमारे चैनल का मोटिवेशन आप होगा। तो मित्रों, एक लाइक अवश्य करें। आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, धन्यवाद।